दोस्तों, वैसे तो हमारे पास काफ़ी सारे फ़ोन है कंपेयर करने के लिए, लेकिन आज इस वीडियो में हम कवर करेंगे इन्फिनिक्स का Hot 40i, जिसका प्राइस है साढ़े नौ हज़ार रुपये। इसे कंपेयर करेंगे मोटोरोला के G thirty four five G से, जिसका प्राइस है ग्यारह हज़ार रुपये। दोनों फ़ोनों में पंद्रह सौ रुपये का डिफरेंस है। देखेंगे हमें कौन सा फ़ोन लेना चाहिए, कौन सा फ़ोन ज़्यादा अच्छा है। साढ़े नौ हज़ार रुपये खर्च करने चाहिए, ग्यारह हज़ार रुपये पंद्रह सौ बचाने चाहिए, नहीं बचाने चाहिए। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए दोस्तों वीडियो एंड तक देखिएगा ताकि कोई इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। ओपन कर लेते हैं Hot 40i का बॉक्स। सबसे पहले रखा मिलता है हमें फ़ोन, काफ़ी अच्छी सी पैकिंग में रैप्ड है, गोल्डन कलर में हमने एक रखा हुआ है ट्रांसपेरेंट सा कवर, सिलिकॉन कवर है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। फिर रखे मिलते हैं कुछ यूज़र मैनुअल पढ़ने के लिए अगर आप पढ़ना चाहें। एक इसके साथ ही चार्जर दिया गया है, व्हाइट कलर का ये अडॉप्टर है दोस्तों, 18 वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, यूएसबी कनेक्टिविटी के साथ, काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है इसकी। उसके बाद रखी मिलती है हमें एक केबल, केबल की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है लेकिन type C to USB connectivity दी गई है। ओपन कर लेते हैं मोटोरोला का बॉक्स। यहाँ पर ऊपर रखा मिलता है सबसे पहले हमें फ़ोन, काफ़ी अच्छी सी पैकिंग में रैप्ड है, ब्लू कलर हमने मंगाया। फिर रखे मिलते हैं यूज़र मैनुअल, काफ़ी डिटेल यूज़र मैनुअल है, सिम इजेक्टर टूल, एक ही ब्लैक कलर का अडॉप्टर मिलता है हमें, काफ़ी सही से पैकिंग में रैप किया गया है, मोटोरोला की ब्रांडिंग के साथ। ट्वेंटी वाट का ये अडॉप्टर है, काफ़ी फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है यूएसबी कनेक्टिविटी के साथ। बिल्ड क्वालिटी वगैरह काफ़ी सही है सर अडॉप्टर की। एंड में रखी मिलती है डेटा केबल, ब्लैक कलर की केबल है, यूएसबी टू टाइप सी कनेक्टिविटी के साथ, क्वालिटी वगैरह काफ़ी सही है। डिजाइनिंग की बात करें तो दोस्तों दोनों फोनों का डिजाइनिंग काफ़ी सही है, प्लास्टिक के अंदर दोनों फोन डिजाइन है और मॉड्यूल वगैरह तो इनका बहुत ही ज़बरदस्त है। मोटोरोला का जो मॉड्यूल है, दो कैमरे हैं, काफ़ी अच्छा सा बम बाहर निकला हुआ है और इन्फिनिक्स का जो मॉड्यूल है काफ़ी बड़ा सा डिज़ाइन दिया गया है और काफ़ी अच्छा लग रहा है मॉड्यूल बैक पे। उसके अलावा दोस्तों इनके अंदर कलर की बात करें तो ब्लू कलर का हमारा मोटोरोला का फ़ोन और गोल्डन कलर का इन्फिनिक्स का फ़ोन, इन दोनों में काफ़ी और कलर्स भी आते हैं, वो भी मैं आपको थोड़े बहुत दिखा दूंगा जो मेरे पास अवेलेबल। उसके अलावा दोस्तों दोनों फ़ोनों के बैक पे प्लास्टिक का डिज़ाइन दिया गया है। अगर आप मोटोरोला में ग्रीन कलर लेते हैं तो उसके अंदर आपको वैगन लेदर का डिज़ाइन मिलेगा और सारे कलर में प्लास्टिक का डिज़ाइन है। स्क्रैचेस वगैरह आने के चांसेस काफ़ी कम है दोनों फ़ोनों में। मैटी सा डिज़ाइन है, काफ़ी सॉफ्ट सा डिज़ाइन दिया गया है। इन्फिनिक्स के फ़ोन के साथ हमें कवर मिला तो आप कवर लगा लीजिएगा प्रोटेक्शन के लिए, और मोटोरोला के साथ कवर नहीं दिया गया तो आप लगाना चाहें लगा लीजिएगा, नहीं तो छोड़ दीजिएगा, क्योंकि आप मोटोरोला का जो डिज़ाइनिंग है वो इतना ज़बरदस्त दिया गया है। यहाँ पे कहीं स्क्रैचेस वगैरह मुझे लग नहीं रहा जल्दी आएंगे। वेट की बात करें तो 190 ग्राम वेट है इन्फिनिक्स के फ़ोन का और 180 ग्राम वेट है मोटोरोला के फ़ोन का। 10 ग्राम वेट ज़्यादा है इन्फिनिक्स के फ़ोन का, तो लाइट वेट वगैरह तो इतना नहीं है इन्फिनिक्स, लेकिन मोटोरोला काफ़ी लाइट वेट है। आपको इन दोनों में से किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऑन कर लेते हैं हम अपने दोनों फ़ोन और देख लेते हैं डिटेल में कुछ इनकी स्पेसिफिकेशन। प्रोसेसर की बात करें तो दोस्तों इन्फिनिक्स के अंदर हमें जो प्रोसेसर मिलेगा यूनिकॉस का टी सिक्स जीरो सिक्स मिलेगा ट्वेल्व एन एम का, और Qualcomm Snapdragon six ninety five processor है सिक्स एन एम का मोटोरोला में। मोटोरोला के अंदर यहाँ पे ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर दिया गया है और ग्राफिक कार्ड वगैरह भी ज़्यादा बढ़िया है। देख लेते हैं इन दोनों से कौन सा फ़ोन जल्दी ओपन होता है और किसकी परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी है। मोटोरोला का फ़ोन यहाँ ओपन हो गया और प्रॉपर वर्क भी कर रहा है, और इन्फिनिक्स का फ़ोन अभी तक ओपन हो रहा है। दोस्तों ऑन हो गया हमारा इन्फिनिक्स का फ़ोन भी। स्क्रोलिंग वगैरह करके देख लेते हैं किस फ़ोन में ज़्यादा स्मूथनेस मिलती है। वैसे यहाँ पर स्मूथनेस तो दोनों फ़ोनों में इक्वल ही है, लेकिन थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगा हूँ इन्फिनिक्स वाले फ़ोन के अंदर। कुछ एप्लीकेशन वगैरह भी हम ओपन करके देख लेंगे जिससे हमें प्रॉपर पता लग जाएगा कि इसकी स्पीड वगैरह क्या है। वैसे अगर आप हैवी गेम वगैरह यूज़ करना चाहते हो तो मोटोरोला का प्रोसेसर ज़्यादा अच्छा है। ओपन कर लेते हैं डायलर, तो यहाँ पे दोनों फ़ोनों में सेम टाइम पर डायलर खुला, मैसेज खोल के देख लेते हैं। यहाँ पे दोनों फ़ोनों में लगभग सेम से टाइम में खुल के मैसेज भी। क्रोम ओपन करके देखते हैं किस फ़ोन में जल्दी खुलेगा। तो यहाँ पे इन्फिनिक्स में थोड़ा सा जल्दी ओपन हो गया क्रोम।
इसके अलावा दोस्तों सेटिंग भी ओपन करके देख लेते हैं कि इस फ़ोन में जल्दी ओपन होती है, बहुत यूज़ करते हैं हम अपने फ़ोन में। तो यहाँ पे मोटोरोला के अंदर थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगा और इन्फिनिक्स में जल्दी ओपन हो गया, तो ज़्यादा फ़र्क तो नहीं रहा परफॉर्मेंस में इनके, लेकिन यहाँ पे इन्फिनिक्स थोड़ा सा फास्ट ज़्यादा निकला। हो सकता है इसकी वजह थोड़ा सा रैम हो, क्योंकि इन्फिनिक्स के अंदर हमें रैम काफ़ी ज़्यादा मिलती है। एट जी बी रैम पर फाइव जी बी और अपग्रेड हुई है, यानी कि परफॉर्मेंस जो मिल रही है हमें तेरह जी बी की मिल रही है। मोटोरोला में यहाँ पे हमें फोर जी बी रैम मिलेगी। इन्फिनिक्स में रैम वगैरह भी हम अपग्रेड कर सकते हैं, मैक्सिमम सोलह जी बी पर अपग्रेड हो जाएगी। दोस्तों इंटरनल स्टोरेज की बात करें तो दोनों फ़ोनों में काफ़ी अच्छी स्टोरेज दी गई है। वन ट्वेंटी एट जी बी है मोटोरोला में और to fifty six G B Infinix, जिसमें से सत्रह जी बी काट के दी है इन्फिनिक्स है और तेरह जी बी काट के दी है मोटोरोला ने। तो यहाँ पे हमें इन्फिनिक्स के अंदर बहुत ज़्यादा स्टोरेज मिल जाती है, टू फिफ्टी सिक्स में से सिर्फ सोलह जी बी काट के दी है, तो यूज़ करने के लिए काफ़ी स्टोरेज है। सॉफ्टवेयर की बात करें तो दोस्तों यहाँ काफ़ी बड़ा फर्क मिलेगा। एंड्रॉइड का लेटेस्ट वर्जन 14 मिलेगा मोटो में और 13 मिलेगा इन्फिनिक्स। इन्फिनिक्स अभी लेटेस्ट फ़ोन लॉन्च हुआ है, फिर भी इसके अंदर पुराना वर्जन है। तो यहाँ पे मुझे एक छोटी सी कमी लगी इन्फिनिक्स वाले फ़ोन में। ये 14 में तो आप समझ लें गेमिंग वेमिंग का ऑप्शन भी आ गया, एक स्पेसशिप घूम रही है स्पेस में, तो काफ़ी सही सा अपडेट है ये 14 में। तो दोस्तों यहाँ पे डिस्प्ले की बात करें तो दोनों फ़ोनों की डिस्प्ले काफ़ी ब्राइट है, यूज़ करने में काफ़ी बढ़िया है, टच वगैरह काफ़ी रिस्पॉन्सिव। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो दोनों फ़ोनों में बहुत छोटा सा फर्क है डिस्प्ले का। 6.5 इंच का डिस्प्ले है मोटो का और 6.56 इंच का डिस्प्ले है इन्फिनिक्स का। तो दोनों फ़ोनों में दोस्तों यहाँ काफ़ी अच्छी डिस्प्ले दी गई है। I P S L C D display दोनों फ़ोनों में और एच डी प्लस भी है। तो आप समझ लें यहाँ पर डिजाइनिंग वगैरह भी काफ़ी सही है और चिन वगैरह भी काफ़ी कम है बेजल्स वगैरह के साथ। डिस्प्ले डिजाइनिंग में दोनों फ़ोनों में पंच होल का डिजाइन मिलेगा। उसके अलावा दोस्तों इन्फिनिक्स के अंदर एक लेटेस्ट अपडेट दिया गया है, जब भी आप इसके अंदर चार्जर वगैरह कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पे एक बहुत बढ़िया सा पॉपअप निकल के आएगा आईफोन की तरह, जैसे डायनेमिक आइलैंड होता है। यहाँ पर मैजिक रिंग का नाम दिया गया है इन्फिनिक्स ने इसको। ग्राफिक्स वगैरह काफ़ी बढ़िया और फेस अनलॉक वगैरह करेंगे तब भी यहाँ पे पॉपअप आएगा। दोस्तों रिफ्रेश रेट की बात करें तो दोनों फ़ोनों के अंदर हमें रिफ्रेश रेट काफ़ी सही मिलेगा। वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलेगा हमें मोटो वाले फ़ोन के अंदर और नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलेगा इन्फिनिक्स के फ़ोन में। तो यहाँ पे मोटो वाले फ़ोन के अंदर रिफ्रेश रेट काफ़ी बढ़िया और काफ़ी अच्छा भी है। स्मूथनेस वगैरह भी ज़्यादा बढ़िया मोटोरोला के फ़ोन के अंदर। अगर आप गेमिंग वगैरह खेलते हैं या मूवीज़ वगैरह ज़्यादा देखते हैं तो मोटोरोला के अंदर आपको रिफ्रेश रेट की वजह से एक्सपीरियंस ज़्यादा अच्छा मिलेगा। उसके अलावा दोस्तों बैटरी की बात करें तो दोनों फ़ोनों में फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है और चार्जर तो हमने देख लिया कि इसके अंदर ज़्यादा फास्ट है। दोस्तों फोर जी फ़ोन है यहाँ पे इन्फिनिक्स का और फाइव जी फ़ोन है यहाँ पे मोटोरोला का। मोटोरोला में फाइव जी कनेक्टिविटी आपको ज़्यादा बेहतर मिलती है। कंप्लीट प्रोफाइल की बात करें तो नीचे की तरफ है कुछ स्पीकर दोनों फ़ोनों में, टाइप सी पोर्ट, एक माइक और थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक। साउंड क्वालिटी वगैरह मैंने चेक करी है, यहाँ पे हमें मोटोरोला की साउंड क्वालिटी ज़्यादा अच्छी मिलती है इन्फिनिक्स के कंपेयर में। ऊपर की साइड में इन्फिनिक्स में प्लेन सरफेस मिलता है और यहाँ पर मोटोरोला मिलता है नॉइस कैंसिलेशन माइक और डॉल्बी एटमॉस की ब्रांडिंग। राइट साइड पर दोनों फ़ोनों में fingerprint sensor, on off button, volume control दिए गए और लेफ्ट साइड पर मिलता है यहाँ पे हमें सिम लगाने का स्पेस। सिम ट्रे निकाल लेते हैं दोनों फ़ोनों की इनकी सिम ट्रे, दो सिम के साथ एक मेमोरी कार्ड लगा सकता है आप इन्फिनिक्स में और हाइब्रिड फ़ोन है मोटोरोला का, तो यहाँ पे इन्फिनिक्स में ज़्यादा बेहतर मिलता है। दोनों फ़ोनों के कैमरे की बात करें तो मेन कैमरा इन्फिनिक्स में फिफ्टी मेगापिक्सल का, पॉइंट एट मेगापिक्सल का सेकेंडरी कैमरा और एक बड़ी सी फ्लैश लाइट दी गई है।
फ्रंट कैमरे की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलेगा और फ्लैश लाइट के साथ मिलेगा। मोटोरोला में दोस्तों मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का, सेकेंडरी कैमरा 2 मेगापिक्सल का मैक्रो है और एक अच्छी सी फ्लैश लाइट दी गई है। फ्रंट कैमरा में यहाँ पे 16 मेगापिक्सल मिलेगा, लेकिन फ्रंट में फ्लैश लाइट नहीं है। रियलिटी में देख लेते हैं किसका कैमरा ज़्यादा अच्छा है। ये दोनों फ़ोनों की कैमरा क्लियरिटी है। उसके अलावा दोस्तों नीचे काफ़ी सारे मोड्स दिए गए दोनों फ़ोनों में। फोटो मोड है, वीडियो मोड है, स्लो मोशन दिया गया है और इन्फिनिक्स में यहाँ पर डेडिकेटेड शॉर्ट वीडियो का ऑप्शन भी दे दिया गया है। मोड के अंदर यहाँ पे काफ़ी सारे और ऑप्शन मिल जाएंगे, पोर्ट्रेट वगैरह, कलर कंट्रास्ट वगैरह भी आप अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं। ये दोनों फ़ोनों की पिक्चर क्वालिटी है, यहाँ पे काफ़ी अच्छे से कलर्स वगैरह हैं फोटोज़ के अंदर, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा अच्छा जो फोटो लग रहा है मुझे मोटोरोला का लग रहा है। उसके अलावा मोड्स वगैरह की बात करें तो दोनों फ़ोनों में काफ़ी सेम से मोड्स है, लेकिन डिटेलिंग वगैरह यहाँ पे मोटो में काफ़ी सही दी गई है। पिक्चर जूम करने के बाद भी देखा मैंने इनके पिक्चर्स में कहीं भी फट नहीं रहा और यहाँ पे पिक्सल वगैरह भी काफ़ी सही है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जूम की बात करें तो एट एक्स जूम मिलेगा हमें मोटो के फ़ोन के अंदर और टेन एक्स जूम मिलेगा हमें इन्फिनिक्स के फ़ोन के अंदर। आपको इन दोनों में से कौन से फ़ोन का पिक्चर क्वालिटी ज़्यादा अच्छी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप एक कैमरे के लिए फ़ोन ले रहे हैं तो आप इन दोनों से कोई भी फ़ोन ले सकते हैं, दोनों की पिक्चर क्वालिटी काफ़ी सही है। सारे फीचर्स कंपेयर करने के बाद दोस्तों इनमें से कौन सा फ़ोन लेना चाहिए मैं आपको डिटेल में इनकी कमियां बताता हूँ। इन्फिनिक्स के अंदर सबसे बड़ी कमी हमें ये मिलेगी, इसका थोड़ा सा सॉफ्टवेयर आउटडेटेड है, थर्टीन है। उसके अलावा एक बड़ी कमी हमें ये मिलेगी कि फोर जी फ़ोन है, लेकिन रैम वगैरह इसके अंदर काफ़ी अच्छी दी हुई है। एट जी बी रैम है तो एट जी बी और बढ़ा के सोलह जी बी की परफॉर्मेंस मिलने वाली है हमें, और स्टोरेज भी बहुत ज़बरदस्त है, दो सौ छप्पन जी बी का स्टोरेज दिया गया है। डिस्प्ले क्वालिटी वगैरह दोनों फ़ोनों की काफ़ी सेम सी है और डायनेमिक आइलैंड की कॉपी करके मैजिक रिंग जो बनाई गई है वो भी एक बड़ी एडवांटेज है। मोटोरोला की बात करें तो मोटोरोला में के अंदर हमें यहाँ पे थोड़ा सा प्राइसिंग वगैरह ज़्यादा मिल रहा है इन्फिनिक्स के कंपेयर में, पंद्रह सौ रुपये का फ़र्क है तो पंद्रह सौ रुपये काफ़ी ज़्यादा फ़र्क हो गया। इसके अंदर हमें एडवांटेज ये मिलेगी कि 5g फ़ोन हो जाता है और इसका सॉफ्टवेयर वगैरह काफ़ी बढ़िया है और बीस वाट का चार्जर है, दो वाट का फ़र्क है इन्फिनिक्स और मोटोरोला के अंदर चार्जिंग की स्पीड के अंदर। अगर आपको एक 5g फ़ोन चाहिए तो आप मोटोरोला का लें, लेकिन अगर आपका काम एक फोर जी फ़ोन से चल जाएगा तो यहाँ पे इन्फिनिक्स के अंदर हमें रैम वगैरह काफ़ी सही मिल रही है और डिज़ाइनिंग तो इसकी दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त है। आपको इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन ज़्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप तक आती रहे, और वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करके जाइएगा दोस्तों। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग या कंपैरिजन के साथ।